नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आयुर्वेदिक drmukulsharma और ये चैनल आयुर्वेदिक ज्ञान के लिए है, एड्स और अपने syphilis के प्रति। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपको कोई भी एस टी डी रोग हैं, यानी कि एड्स, syphilis और हर्पीज जैसे रोग। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे क्या जो syphilis होता है उनके रोगी अपने आप को एड्स का रोगी तो नहीं समझने लग जाते हैं, क्योंकि लक्षण लगभग सेम होते हैं। अगर आप सोचने लग जाएं कि आपके सर दर्द है, खांसी है, गले में छाले हो चुके हैं, आपके कहीं ना कहीं कुछ फोड़े हो जाते हैं, तो लगभग सेम 90% सेम से ही लक्षण होते हैं हमारे एड्स और syphilis में। तो बहुत ज़्यादा लोग क्या करते हैं कि वो ये डरने लग जाते हैं कि उनको कहीं hiv तो नहीं, वो ना तो syphilis के लिए सोचते हैं ना अन्य बीमारी के लिए सोचते हैं, क्योंकि उन्होंने को पता है कि हमने क्या किया है, हम ऐसी जगह गए थे, ऐसे पार्टनर के साथ रहे थे, कहीं उनसे हमें बिना प्रोटेक्शन के हमने संबंध बनाए तो हमें कहीं एड्स तो नहीं हो गया। तो ऐसे उनके मन में विचारधाराएं आने लग जाती हैं। तो मैं आप सभी से कहना चाहता हूं दोस्तों, आप लोग डिप्रेशन में जाते हैं, बहुत ज़्यादा hiv के पेशेंट डिप्रेशन में रहते हैं, syphilis के पेशेंट डिप्रेशन में रहते हैं कि उनको ये क्या हो गया। तो वो उन सभी को मैं यही कहना चाहूँगा, आप डिप्रेशन में नहीं आए, एड्स होना आपको ज़रूरी नहीं है। आप वी डी आर एल टेस्ट करा सकते हैं, आप एच एस वी टेस्ट करा सकते हैं, आप उनमें भी पाए जा सकते हैं। अगर आपको syphilis भी हो सकता है, हर्पीज भी हो सकता है, क्योंकि syphilis और एड्स के लक्षण लगभग सेम ही होते हैं, कुछ फर्क होता है तो वो कोई खास फर्क नहीं होता, क्योंकि जो लक्षण जैसे कि अपने खांसी, बुखार, वजन कम होना, मुंह में छाले आना, खराश होना, हम्म, नॉर्मली ये लक्षण होते हैं। कुछ कुछ जगह अपने syphilis में अपने जैसे फोड़े होना बिना कुछ दर्द वाले, तो वो एड्स में भी हो सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। और कोई बड़ी बात नहीं है syphilis, syphilis का तो मेन लक्षण होता ही है। तो आप इस चीज़ को कंफर्म करना जरूरी होता है। आप इस चीज़ को सोच सोच के अंदर ही अंदर खराब मत होइए, अंदर ही अंदर डिप्रेशन में मत जाइए कि आपको एड्स है, आपको syphilis भी हो सकता है। आप syphilis की जांच करवाइए, आप जाइए अपने नज़दीकी कोई भी मेडिकल लैब्स पे या सरकारी लैब्स में, वहाँ जाकर आप अपना जांच करवा सकते हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप लोगों के कन्फ्यूजन होते हैं, क्योंकि आप ये सोचते नहीं हो कि आपको syphilis भी हो सकता है। तो दोस्तों एड्स की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन दबाइए चैनल को, और कोई भी समस्या है कमेंट कर दीजिए मुझे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, नमस्कार।